स्वागत है साथियों आप सभी का आपके अपने प्यारे multipurpose channel PARIKSHA NIKETAN a unique journey of destination में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग के जो वन वर्ड SUBTITUTION की सीरीज चल रही है, जहां पे हम आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो vocabulary का सेक्शन है वन वर्ड SUBTITUTION, उनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं उनका रिवीजन करा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ऑलरेडी तीन वीडियो आ चुकी हैं, तो ये हमारी फोर्थ और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज जो केवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट की बात कही गई थी, तो तीन आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं और आज ये चौथी सीरीज जहाँ पर हम और देखेंगे और इसके बाद वन वर्ड SUBTITUTION जो इंपॉर्टेंट थे वो हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो उस क्वेश्चन से बढ़ने से पहले आप लोग को पता होना चाहिए कि हम लोग क्या करते हैं, पहले वीडियो देखेंगे और वीडियो देखने के बाद तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आज आपने टेस्ट पढ़ा है उसको लगाने की लिंक दी गई होती है, जिसका आप ONLINE TEST भी दे सकते हैं और अपने आप को जांच सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है आपका, a disease which is spread by direct contact, मतलब एक ऐसी बीमारी जो एक दूसरे के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने से फैलती है उसको क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चार ऑप्शंस दिए गए हमारे पास। पहला दिया गया है कॉन्टाजियस, दूसरा दिया गया है इन्फेक्शियस, तीसरा है एपिडेमिक और फोर्थ है आपका एंडेमिक। तो आप लोगों को मुझे बताना है कि ऐसी बीमारी जो एक दूसरे के किससे फैलती है, डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से फैलती है। जैसे जुकाम हो गया आपको, ठीक है, तो जुकाम ऐसी बीमारी डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से फैलती है, तो ऐसी बीमारियां कहलाती हैं संक्रामक बीमारियां। कैसी कहलाती हैं भैया? संक्रामक बीमारियां कहलाती हैं। ठीक है दोस्तों, तो यानी कि जो ऑप्शन ए है इसको ये बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि कॉन्टेजियस मीन्स क्या होता है, संक्रामक। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है द स्टडी ऑफ, यहाँ पे जो ओ लिखा है वो ऑफ होना चाहिए था, the study of ancient civilization, यानी जो प्राचीन सभ्यताएं होती हैं उनके अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो आप लोग को मुझे बताना है कि उनका अध्ययन क्या कहलाता है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, history, anthropology, ethnology and archaeology. तो जो करेक्ट ऑप्शन है इसका वो है आपका आर्कियोलॉजी। क्या है भैया? आर्कियोलॉजी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा an animal story with a moral, यानी कि किसी एनिमल की स्टोरी सुनाई जा रही है और जिसका जो मुख्य उद्देश्य ये है कि उससे कोई ना कोई जो बच्चों है बच्चों को मोरल मिले, मतलब मोरल वैल्यूज़ मिले, कुछ कुछ नैतिक शिक्षा मिले। तो इस प्रकार की जो कहानियाँ होती हैं जो जानवरों पर आधारित होती हैं, जैसे आपने बचपन में कौए और लोमड़ी की कहानी सुनी होगी, खरगोश और कछुए की दौड़ की कहानी सुनी होगी, ठीक है। तो ये ऐसी स्टोरीज़ होती हैं जो एनिमल्स पर आधारित होती हैं और बच्चों को कुछ ना कुछ मोरल वैल्यूज़ सिखा के जाती हैं। ठीक है, तो ऐसी कहानियों को वन वर्ड में क्या कहा जाता है, ऐसी कहानियाँ आपकी जो कहलाती हैं इनको कहते हैं फेबल कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? फेबल। तो जो ऑप्शन वन है हमारा सही हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर है a thing likely to be easily broken, कोई ऐसी चीज़ जिसको बहुत ही आसानी से तोड़ा जा सकता है, ठीक है, तो उसको क्या कहा जाता है। जैसे आपके सामने ये देखो ये मूंगफली की पापड़ी रखी हुई है, आसानी से कुरकुरे टाइप में होती है, इसको तोड़ेंगे तो टूट जाएगी। तो यहाँ पे केवल समझाने के लिए यहाँ पे ये फोटो आपको दी गई है। A thing likely to be easy broken, ऐसी चीज़ जो बहुत ही आसानी से टूट जाए उसको कहा जाता है ब्रिटल। क्या कहा जाता है दोस्तों? ब्रिटल। तो जो ऑप्शन हमारा थ्री है वो क्या है हमारा सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है बॉडी ऑफ सिंगर्स, यानी कि जो गाना गाने वाले समूह, लोगों का समूह होता है उनको क्या कहा जाता है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि चार ऑप्शन हैं, क्वायर, क्वायरम, क्वायर और क्वायर। अब यहाँ पे स्पेलिंग्स की थोड़ा आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि होता तो सभी को पता है क्वायर कहते हैं उसको, लेकिन क्वायर कौन सा वाला कहते हैं, स्पेलिंग कौन सी होगी, सी ओ I R होगी या C H O I R होगी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि C H O I R is the correct answer for the body of singers. Okay दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, believe that God is in everything and everything is God. एक ऐसा मत या एक ऐसा विश्वास, ठीक है, जहाँ पे ये माना जाता है कि गॉड इज इन एवरीथिंग, हर चीज़ में भगवान है, and everything is in God, और ह-, अ, हर चीज़ भगवान है, ठीक है, मतलब भगवान कण कण में विश्वास है, एक ऐसा मत होता है। इस मत को इन वर्ड वर्ड में क्या कहा जाएगा, एथिज्म कहा जाएगा, पैंथिज्म कहा जाएगा, स्केप्टिसिज्म कहा जाएगा, या फिर आपका एनिमिज्म कहा जाएगा। तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो बताइए दोस्तों इसका क्या आंसर होगा, जल्दी से बताइए। इसको कहा जाएगा पैंथिज्म। क्या कहा जाएगा दोस्तों, पैंथिज्म कहा जाएगा। तो यानी कि जो ऑप्शन सेकंड है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, a picture of person और a thing drawn into such a highly exaggerated manner as to cause of laughter. यानी कि कोई ऐसी वस्तु या कोई ऐसा पिक्चर जो केवल इस उद्देश्य से बनाई गई हो कि जिसको देख करके लोगों को हंसी आए, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं वन वर्ड में। पहला ऑप्शन है कार्टून कहते हैं, सेकंड है कैकोग्राफी कहते हैं, थर्ड है कार्टोग्राफी कहते हैं, या फिर कैरिकेचर कहते हैं। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो एक प्रकार का ये आप ऐसी पिक्चर, ऐसी इमेज है जिसको देख करके ऑटोमेटिकली आपके मन में हंसी आएगी। तो इस प्रकार की जो ड्राइंग होती है, इस प्रकार की पिक्चर्स होती हैं, उनको क्या कहते हैं हम लोग, उनको कहा जाता है कैरिकेचर। यानी कि जो ऑप्शन फोर्थ है हमारा कैरिकेचर, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है the state of being miserable bereft of all possessions. ठीक है, पहला ऑप्शन है डिपेंडेंट, दूसरा ऑप्शन है कॉम्प्लेसेंट, तीसरा है डेस्टिट्यूट और फोर्थ ऑप्शन है आपका ओमनी प्रेजेंट। पहले तो इस क्वेश्चन का आपको मतलब पता होना चाहिए, इस मतलब, इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। यहाँ पे लिखा हुआ है the state of being miserable, यानी बहुत ही दयनीय स्थिति, हर स्थिति में, बेरेफ्ट ऑफ ऑल पोजीशन, जितने भी आपके सामने सिचुएशंस आती हैं उनमें अगर आप दयनीय स्थिति में हैं, मतलब कि बहुत बुरी स्थिति है, तो इस प्रकार की सिचुएशन कहलाती है डेस्टिट्यूट। क्या कहलाती है दोस्तों, डेस्टिट्यूट। तो यानी जो ऑप्शन थर्ड है बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन, क्या है, that which can not be called back, ऐसी चीज़ जिसको पुनः वापस नहीं ले लाया जा सकता। एक चीज़ जो आपकी जैसा होना था उसके साथ वैसा हो चुका है, लेकिन उसको पुनः वापस नहीं लाया जा नहीं लाया। जैसे आपका किसी का भरोसा है, किसी का विश्वास है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है ट्रस्ट, क्या लिखा हुआ है ट्रस्ट, इरेवोकेबल ट्रस्ट। तो यानी करेक्ट आंसर तो आपको पता चल गया कि क्या है आपका इरेवोकेबल, यानी ऑप्शन सेकंड सही है। क्योंकि जब किसी पर आप, आप, आपका ट्रस्ट होता है और अगर वो ट्रस्ट एक बार भी टूट जाता है तो कितना भी आप कोशिश कर लीजिए उसको वापस नहीं लाया जा सकता। ठीक है दोस्तों, जैसे आप किसी के यहाँ रहते हैं और या किसी के यहाँ गए हुए हैं, गलती से भी आपने एक बार चोरी कर ली, ठीक है, और किसी को पता चल गया कि वो चोरी आपने की है, तो अगली बार आप चाहे कभी भी जाएंगे, भले ही आपने चोरी करना क्यों ना छोड़ दिया हो, लेकिन उस घर के जो लोग होंगे वो आपको शक की निगाहों से देखेंगे, ठीक है। आप पर विश्वास कभी नहीं करेंगे और कभी भी आप जब आएंगे और अकेले आपको बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, किसी ना किसी को आपके साथ बैठाएंगे कि देखना कहीं ये वापस से चोरी ना कर ले या कुछ ऐसा काम ना कर ले, क्योंकि आपका जो, आप पर उन पर उनका जो भरोसा था वो पूरी तरीके से टूट चुका है, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। One who journeys from place to place, एक ऐसा इंसान जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर यात्रा करता रहता है, तो ऐसे स्थान, ऐसे इंसान को क्या कहा जाता है? ऐसे इंसान को कहा जाता है इटिनरेंट। क्या कहते हैं हम लोग दोस्तों? इटिनरेंट। तो यानी कि जो ऑप्शन सी है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन है one who pretends to be what he is not, मतलब ऐसा प्रदर्शित करना दूसरों के सामने वास्तव में लेकिन आप वो नहीं होते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है आपको बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, मतलब आप हैं कुछ नहीं, लोगों को बढ़ा चढ़ा करके बता जा, बताए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं हम ये हैं, हम वो हैं, प्रधानमंत्री हैं के वो हैं, तो मतलब अपने आप को प्रिटेंड ऐसे करना जस्ट जो आप वास्तव में नहीं हैं। तो एक तरीके हाइपोक्रेट हाइपोक्रेसी क्लियर कर रहे हैं आप यहाँ पे, हाइपोक्रेट बना रहे हैं अपना हाइपर होकर के, तो ऑप्शन जो वन है हमारा सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, a state of being married to only one person at a particular time, मतलब कि एक इंसान के साथ शादी करने की जो स्थिति होती है उसको क्या कहते हैं? तो एक को कहा जाता है मोनोगैमी, और अगर वहीं पर यहाँ पे एक लड़का है और कई सारी लड़कियों के साथ शादी करता है एट अ टाइम, उसको कहा जाता है पॉलीगैमी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा आपका ओनली वन, ओनली वन की बात होगी तो यानी कौन सा हो जाएगा मोनोगैमी। और आपको पता होगा गैमी का मतलब मैरिज होता है, और यहाँ पे मोनो जो आपका रूट वर्ड है वो किसका है, वन का, यानी सिंगल, एक बार, ठीक है। और पॉलीगैमी देख पा रहे हैं यहाँ पे पर्सन आपका वन है और जो फीमेल है वो आपकी क्या है, बहुत सारी है, ठीक है दोस्तों। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ, the study of physical life और लिविंग मैटर, ठीक है, कि कोई भी जो जीवन है या जो जीवों के बारे में अध्ययन करते हैं उसको क्या कहा जाता है। तो फिजिकल स्टडी और द फिजिकल लाइफ की स्टडी हो रही है यहाँ पे, तो उसको क्या कहते हैं, वो बायोलॉजी के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? बायोलॉजी के अंतर्गत। तो जो ऑप्शन बी है हमारा वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टीन है, a book of names and address, एक ऐसी पुस्तिका या एक ऐसी किताब जिसमें लोगों के नाम लिखे होते हैं और उनके पता वगैरह लिखे होते हैं, तो उसको क्या नाम भी हो तक हो, हो सकते हैं, आपके पता भी हो सकते हैं, मोबाइल नंबर भी हो सकता है। तो ऐसी जो डायरी होती है, ऐसी जो पुस्तक होती है उसको कहा जाता है डायरेक्टरी। क्या कहा जाता है दोस्तों? डायरेक्टरी कहा जाता है। तो ऑप्शन जो हमारा थ्री है बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा, क्या है?
एन एसोसिएट इन क्राइम, यानी किसी क्राइम में या किस कोई आप का जो अपराध हुआ है उस अपराध में अगर आप शामिल हैं तो उसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है एकम्प्लाइस, यानी कि जो ऑप्शन थ्री है हमारा सही हो जाएगा। किसी क्राइम में अगर आप किसी के साथ दे रहे हैं तो आप एकम्प्लिस्ड हैं उस क्राइम में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, टू स्टोर एंड स्टॉक, कोई भी आपके पास चीज़ है वो आपकी स्टोर की हुई है, स्टॉक में रखी हुई है, उसको क्या कहा जाएगा? जल्दी से बताइए। चार ऑप्शन है, hail, hide, hoard and hoard. Spelling hoard में देखो दो कन्फ्यूजन है, H O A R D और H O R D E. तो जो ढेर होता है, ठीक है, उसको होर्ड कहते हैं, लेकिन स्पेलिंग होती है H O A R D. इस हिसाब से ऑप्शन जो थ्री है हमारा, थ्री है, सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपके सामने, study of relations of organism to one another and to their surrounding, यानी आसपास का जो वातावरण है, ठीक है, उनके वहाँ पे जो जीवन, जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, जो जीव रहते हैं, ठीक है, उनके में आपस में क्या संबंध होता है, इसके बारे में जो अध्ययन किया जाता है वो किसके अंतर्गत किया जाता है? वो किया जाता है इकोलॉजी के अंतर्गत। किसके अंतर्गत किया जाता है? इकोलॉजी। तो जो ऑप्शन बी है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन है, बाउंड्री ऑफ एन एरिया, किसी एरिया की बाउंड्री को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पोर्च, पेरीफेरी, बालकनी या बरामदा। तो आपको बताना होगा कि बाउंड्री ऑफ एन एरिया, जैसे मान लो कोई एरिया है, ठीक है, इसके आसपास की ये बाउंड्री है कि कोई इंसान है वो इस वाले एरिया से बाहर नहीं जा सकता। जैसे कि आप इमेज में देख इमेज में देख पा रहे हैं, सबसे अंदर सर्किल है, फिर एक और सर्किल है, फिर लास्ट में एक और सर्किल है। तो ये लास्ट वाला देखो यहाँ पे क्या लिखा पेरीफेरी। पेरीफेरी का मतलब क्या होगा, एक प्रकार की ये बाउंड्री है। क्या है भैया? बाउंड्री। तो यानी कि जो ऑप्शन हमारा सी बी है सेकंड पेरीफेरी, वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। अ वार ऑफ रिलीजन्स, यानी धर्म युद्ध जिनको कहा जाता है। धर्म को लेकर के आपस में युद्ध होते हैं उनको धर्म युद्ध कहते हैं, और धर्म युद्ध को वन वर्ड में क्या कहा जाता है? क्रूसेड कहा जाता है। तो यानी कि जो ऑप्शन डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है हमारा, the government by the nobility. Nobility मतलब कि जो जनतंत्र का जो एक जैसे डेमोक्रेसी होता है, ऐसी नोबल वर्ग मतलब कि सज्जन वर्ग की जो सरकार होती है उनको क्या कहा जाता है? ब्यूरोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी, आटोक्रेसी या फिर ओलिगार्की। ठीक है, तो इस तरीके से नोबल पर्सन यानी धनी वर्ग कह सकते हैं। ठीक है, तो धनी वर्ग की जो सरकार होती है उसको कहा जाता है एरिस्टोक्रेसी। क्या कहते हैं हम लोग? एरिस्टोक्रेसी, जो ऑप्शन बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज की जो ये वीडियो थी आपने बीस क्वेश्चन ही देखे, तो ऑलरेडी जो लगभग हमारे पिछली वीडियो में तीन तीन वीडियो आई थी उनमें सेवेंटी फाइव क्वेश्चन हो चुके थे, ट्वेंटी अगर हम ये मिलाएं तो नाइन्टी फाइव क्वेश्चन हो चुके हैं। ठीक है, तो ये नाइन्टी फाइव जो आपके वन वर्ड्स थे ये one of the repeated most important one words हैं जिनको आपको हर हाल में याद करना ही करना है। वैसे तो बहुत सारे होते हैं लेकिन ये आपको हर हाल में करना ही करना है। तो आपने वीडियो को देख लिया है, तुरंत आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक पर क्लिक कीजिए और वहाँ पर जो आज आपने ट्वेंटी पढ़े हैं इनके इनका टेस्ट लगाइए और देखिए आपका स्कोर कितना आ रहा है, और जितना भी आपका स्कोर आ रहा है तुरंत कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। ठीक है, मिलते हैं हम लोग नई वीडियो में। Thank you.